Jai Hind दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे high court of Punjab and Haryana and Chandigarh में निकली चपरासी यानी कि PEON की भर्ती के बारे में। तो यह है दोस्तों official website high court of Punjab की। तो इसमें आप जैसे ही रिक्रूटमेंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ पे क्लिक करेंगे और आप यहीं से अप्लाई कर पाएंगे और यहीं से आप इस Notification को डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपकी जो online application फिल करने की तारीख है वो है 25 अगस्त से 20 सितंबर 2024, यानी कि 25 अगस्त 2024 से 20 सितंबर 2024 के बीच में आप इस application को फिल कर सकते हैं। ये जो Notification है दोस्तों वो 25 अगस्त के लिए ही निकाला गया है। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ जो Vacancies हैं वो हैं दोस्तों 300 और ये पोस्ट है PEON की जो कि मैं पहले ही बता चुका हूँ। और यहाँ पर दोस्तों Ex Servicemen के लिए 15 Vacancies रिजर्व्ड हैं। एज लिमिट दोस्तों जो है वो आपकी 35 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि 18 से 35 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। और Ex Servicemen के लिए दोस्तों जो एज में रिलैक्सेशन मिलते हैं जिस प्रकार वो पूरे के पूरे रिजर्वेशन आपको दिए जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आपकी एज में से आपकी टोटल सर्विस को आप माइनस कर दीजिए, उसमें से 3 साल और माइनस कर दीजिए, फिर जो आपकी एज है वो 35 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। ओके, चलिए क्वालिफिकेशन। तो दोस्तों 8वीं क्लास पास भी अगर आप हैं तो इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। मैंने पहली ऐसी भर्ती देखी है दोस्तों जिसमें 8वीं क्लास जो है वो Ex Servicemen की भी भर्ती हो रही है। ठीक है, तो 8वीं क्लास अगर पास हैं तो आप भर्ती हो सकते हैं, इसमें application फिल कर सकते हैं। और 12th पास इसकी जो है वो मैक्सिमम एजुकेशन लिमिट है। अगर आप 12th से ऊपर हैं तो आप उसको ना ही बताएं तभी ठीक है। अगर आपने 12th से ऊपर के ग्रेजुएशन के जो है डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर दिए तो आपकी application रिजेक्ट कर दी जाएगी, जो जो साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं candidates having qualification higher than the maximum prescribed above shall not be eligible for the direct recruitment, यानी कि अगर आप ten plus two twelfth class से ऊपर के डॉक्यूमेंट इसमें अपलोड कर देंगे तो आप इसमें जो है वो आपकी application रिजेक्ट कर दी जाएगी। application फीस नॉर्मल कैंडिडेट्स के लिए 700 रुपये है, Ex Servicemen के लिए दोस्तों 600 रुपये है। ठीक है, और अगर कोई ऐसा Ex Servicemen है जिसके बच्चे भी इसमें अप्लाई कर रहे हैं और उनके, उनके लिए दोस्तों किसी ऑपरेशन में वो जो है वो घायल मतलब डिसेबल्ड हुए हैं या फिर शहीद हुए हैं, तो उनके बच्चों के लिए, उनके डिपेंडेंट के लिए कोई भी application फीस यहाँ पर नहीं देनी है। रिजर्वेशन दोस्तों जिस प्रकार आपको मिलते हैं वो आपको मिलेंगे। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि Haryana एक ऐसा स्टेट है दोस्तों जिसमें Ex Servicemen के डिपेंडेंट को भी Ex Servicemen का रिजर्वेशन मिलता है, लेकिन यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है benefits of reservation under ex serviceman category shall be available only ex serviceman themselves and not to their dependents, यानी कि आपके डिपेंडेंट को इस भर्ती के लिए कोई भी रिजर्वेशन Ex Servicemen का नहीं दिया जाएगा। ओके, चलिए अप्लाई करते समय दोस्तों आपकी डिस्चार्ज बुक की जो है वो सेल्फ अटेस्टेड कॉपी भी आपको अपलोड करनी है एप्लीकेशन के साथ में। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों और हम बात कर लेते हैं आपके फिजिकल टेस्ट की, ठीक है, सॉरी मोड ऑफ सिलेक्शन। तो मोड ऑफ सिलेक्शन दोस्तों आपका इस प्रकार है। आपका एक होगा रिटन एग्जाम जिसमें आपके 100 मार्क्स के 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि प्रत्येक नंबर प्रत्येक क्वेश्चन के लिए दोस्तों 2 मार्क्स आपको दिए जाएंगे, यानी कि क्वेश्चन पेपर में आपके टोटल 50 क्वेश्चन होंगे जिनके लिए आपको 100 मार्क्स मिलेंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों general knowledge, general awareness, current affairs and numerical ability के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस रिटन टेस्ट में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ये जो दोस्तों पेपर है वो इंग्लिश, हिंदी और पंजाबी लैंग्वेज में आप ले सकते हैं और आपका जो टाइम होगा दोस्तों वो 90 मिनट होगा। ओके, जैसे ही आप रिटन टेस्ट में दोस्तों पास हो जाते हैं उसके बाद में आपके लिए फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें दोस्तों आपका 800 मीटर की रेस होगी, लॉन्ग जंप और हाई जंप होगी। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम रेस की, क्योंकि यहाँ पे एज वाइज जो है वो और रेस और हाई जंप और लॉन्ग जंप ली जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम रेस की बात करते हैं। Ex Servicemen की जो एज है दोस्तों 35 से ऊपर ही होगी, इसलिए मैं 35 से ऊपर वालों की ही बात करूंगा। तो 800 मीटर की रेस दोस्तों अगर आप 35 से 40 साल के Ex Servicemen हैं तो आपको 350 सेकंड में पूरी करनी है। 40 से 45 साल के हैं तो 390 सेकंड में, 45 से 50 साल के हैं तो 430 सेकंड में और 50 साल से ऊपर आपकी एज है तो 470 सेकंड में आपको ये 800 मीटर की रेस पास करनी है। अब बात करते हैं दोस्तों लॉन्ग जंप की। तो लॉन्ग जंप आपके लिए दोस्तों जो है वो 2.65 मीटर की पास करनी है अगर आपकी एज 35 से 40 साल है। अगर आपकी एज 40 से 45 साल है तो यही दो लॉन्ग जंप थोड़ी सी कम हो जाएगी 2.50 मीटर। 45 से 50 साल के Ex Servicemen के लिए यही लॉन्ग जंप दोस्तों थोड़ी कम होगी, थ्री सॉरी 2.35 मीटर। और 50 साल से ऊपर के अगर आप ESM हैं तो आपकी जो लॉन्ग जंप होगी वो होगी 2.20 मीटर की। हाई जंप की बात करते हैं दोस्तों, 35 से 40 साल के जो Ex Servicemen हैं उनके लिए 1.05 मीटर, 40 से 45 साल के जो ESM हैं उनके लिए 1 मीटर, 45 से 50 साल के जो Ex Servicemen हैं उनके लिए 0.95 मीटर और 50 साल से ऊपर के जो Ex Servicemen हैं उनके लिए 0.95 मीटर की हाई जंप यहाँ पर ली जाएगी। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही है दोस्तों। online application करने का, online application फिल करने का जो लिंक है वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इस वीडियो को इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर video pasand aye तो video को like और channel को subscribe करके बेल आइकन का बटन प्रेस जरूर कर लेना। Jai Hind, जय भारत।